हेलो एवरीवन, आज के इस क्लास में हम लोग देखेंगे एक्सरसाइज एट बी का एट बी का क्वेश्चन नंबर वन टू हम लोग देख लिए हैं, ठीक है। वन टू नंबर क्वेश्चन देख लिए हैं और अब थ्री नंबर क्वेश्चन देखें, ठीक है। थ्री नंबर क्वेश्चन क्या है, तो थ्री नंबर क्वेश्चन क्या है इसको जानेंगे, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले बात करेंगे हम कि फर्स्ट नंबर क्वेश्चन इसका क्या है, फर्स्ट थ्री का फर्स्ट, ठीक है। तो थ्री का फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है P square plus Q square minus R square. देखिए मेरे प्यारे साथियों, मेरे प्यारे दोस्तों, ये क्वेश्चन काफ़ी इजी है और काफ़ी इम्पोर्टेंट है। इस तरह के क्वेश्चन इसमें सिक्स क्वेश्चन है जो आपको हम सिक्स क्वेश्चन तक टोटल बताने वाले हैं और इसमें टोटल क्वेश्चन नंबर देखा जाए तो नाइन तक है। ये भी इसी क्लास में, आज ही के क्लास में टोटल हम लोग पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो एक एक करके सब जानेंगे। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे ये जानते हैं और देखते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, हमको पता होना चाहिए कि P को हटाकर, समझो ठीक से, P को हटाकर माइनस टू रखना है, Q को हटाकर माइनस वन रखना है, और R को हटाकर थ्री रखना है। दिमाग में ये लगा लो एकदम। आप ही बता दो कि जहाँ पे P है उसको हटा देंगे, वहाँ पे क्या रख देंगे, माइनस टू। Q को हटा देंगे, यहाँ पे क्या रख देंगे, माइनस वन, और R को हटा देंगे, यहाँ पे क्या रख देंगे, थ्री। तो देखिए मेरे प्यारे स्टूडेंट, हम कैसे रख रहे हैं इसको समझिए। P को हटाकर मैंने माइनस टू रख दिया, आइए स्क्वायर है तो स्क्वायर है, समझना ठीक से। फिर यहाँ पे Q को हटाकर माइनस वन रख दिए, और यहाँ पे स्क्वायर है तो स्क्वायर है, आ माइनस are के जगह पे थ्री रख दिए, और स्क्वायर है तो स्क्वायर है। हमने कुछ नहीं किया, जो यहाँ पे बताए हम वही किए हैं, अपने से कुछ नहीं किए हैं, आपको तो पता ही होगा। फिर समझ लीजिए, P को हटाकर माइनस टू रखें, Q को हटाकर माइनस वन रखें और R को हटाकर थ्री रखें हैं। तो I hope मेरे बातों को आप समझ गए होंगे, क्योंकि यहाँ पे वैल्यू दिया हुआ है, इसी वैल्यू के इसमें हम पुट कर दिए। चलिए आगे बढ़े ना मेरे प्यारे स्टूडेंट, अब आगे बढ़ते हैं।
आगे की तरफ अगर देखेंगे तो हम आप पाइएगा कि माइनस टू को अगर स्क्वायर करेंगे, क्या करेंगे, स्क्वायर। स्क्वायर का मतलब जानते हैं, इसको दो बार मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मालूम होना चाहिए, और यह थ्योरी याद रखिएगा। अगर किसी भी डिजिट का अगर पावर समझना, अगर नेगेटिव डिजिट का समझो, हम क्या कर रहे हैं दिमाग से समझो। देखो हम कहना चाहते हैं कि किसी भी डिजिट, अगर कोई डिजिट माइनस में हो, अगर उसका पावर समझना अगर इवन रहेगा, इवन उसका पावर अगर इवन रहेगा तो आंसर प्लस में आएगा। अगर इसका पावर ऑड रहेगा, ऑड, तो इसका आंसर माइनस में आएगा। तो मेरे बात तुम समझ गए होंगे या फिर एक बार समझ लो। देखो ये माइनस टू है तो ये जो टू डिजिट है ये माइनस में है, और इसका पावर जो है ये टू इवन नंबर है या ऑड नंबर है। तो देखो जिसमें टू से डिवाइड हो जाए, जो टू से डिवाइड हो जाए यानी टू से कट जाए उसको बोलते हैं इवन, और जो टू से नहीं कटे उसको बोलते हैं ऑड। तो आई होप आप ये भी समझ गए, यहाँ पे तो और अच्छा बात है। तो अब बताओ टू में टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू में टू से यानी टू इंटू टू तो फोर होगा। आप कहिएगा सर ये माइनस कहाँ गया, तो हम अभी बताएँ कि अगर ये इवन होगा तो जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर प्लस में आएगा, अगर ये थ्री रहता तो इसका आंसर माइनस में आता। समझिए, आगे बढ़ते हैं, ये प्लस है तो प्लस। अब फिर देखो माइनस वन को स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पे इवन है कि ऑड है बता दो, तुम ही बताओ अपने दिमाग से। तो सर यहाँ पे जानते हैं यहाँ पे इवन है, तो इवन है तो यहाँ पे वन लिखेंगे। समझ गए, किसी को प्रॉब्लम? क्योंकि वन में वन से मल्टीप्लाई करेंगे ना, वन में वन से, वन में वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन ही होगा, ठीक है, वन। अब देखो यहाँ पे माइनस है तो माइनस लिख दिए, समझना ठीक से। अब यहाँ पे माइनस नहीं है, देखो थ्री के आगे यानी इस डिजिट के आगे माइनस नहीं है, तो जब इस डिजिट के आगे मेरे प्यारे स्टूडेंट जब माइनस नहीं है तो समझना ठीक से, तो इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो देखो ये प्लस ही में होगा। तो तुम ही बताओ ये जो माइनस देख रहे हो ना, ये, ये वाला माइनस है, अब इसमें जो होगा वो प्लस में होगा तो इसके लिखेंगे तो प्लस में। तो थ्री टू जो सिक्स होता है, ऐसे लिखेंगे। देखो तो थ्री टू जो सिक्स, बिल्कुल गलत, ऐसे नहीं लिखेंगे। देखो कहीं भी लिखा हो थ्री का पावर टू तो इसका आंसर सिक्स नहीं होता है, इसका मतलब होता है कि थ्री इंटू थ्री इतना मतलब कि नाइन होता है। क्या होता है, नाइन। तो यहाँ पे नाइन लिख देंगे। बहुत से स्टूडेंट गलती कर देते हैं, जानते हैं, यहाँ पे इसको सिक्स कर देते हैं, बकलोल होता है वो सब, गलती कर देता है। आप देखो आगे बढ़ते हैं, जो प्लस में है उसको ऐड कर देंगे तो फोर और वन प्लस में तो ये फाइव हो जाएगा, आइए माइनस नाइन है, ठीक है। अब समझ गए होंगे तुम कि अब हम क्या करने वाले हैं। अब सब्ट्रैक्ट करेंगे इसमें से, तो अगर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो मेरे प्यारे साथियों, मेरे प्यारे दोस्तों, तुम ही लोग बता दो कि इस फाइव में से तो नाइन जाएगा नहीं, नाइन से फाइव जाएगा तो बचेगा फोर, और जो ज़्यादा होता है उसी के साइन होता है, तो ज़्यादा है माइनस वाला तो माइनस के साइन ही हो गया आंसर। आप सोच रहे होंगे कि इस क्वेश्चन को बनाने में हम टाइम क्यों लगाएं, क्योंकि एक एक स्टेप को समझाए हैं। हम चाहते तो इसको बहुत ही जल्दी बना देते, अगर हम चाहते तो इसको बहुत जल्दी बना देते, लेकिन हम चाहते थे कि आपको अच्छा से समझ में आए और धीरे धीरे बनाए। अब चलते हैं सेकेंड नंबर क्वेश्चन जब बनाएंगे तो और थोड़ा स्पीड बढ़ाएंगे। देखिए सभी क्वेश्चन में यही रूल अप्लाई होगा कि जहाँ पे P होगा वहाँ पे माइनस टू, जहाँ पे Q होगा माइनस वन, और जहाँ पे R होगा वहाँ पे थ्री। सभी क्वेश्चन जितना क्वेश्चन बनाएंगे इसी वैल्यू को रखा जाएगा। तो आइए अब सेकेंड नंबर क्वेश्चन को बनाते हैं। देखिए सेकेंड नंबर क्वेश्चन को बनाएंगे, आप देखिएगा और प्यार से समझिएगा। और जो जो स्टूडेंट अभी लाइक बटन को नहीं दबाए हैं तो प्लीज़ दबा दें, या न दबाने की कोशिश भी न करें, क्योंकि हम देख रहे हैं यहाँ से कि कौन दबाया है कौन नहीं दबाया, इसलिए ओके। तो चलिए हम बात करते हैं अगले क्वेश्चन का, यानी क्वेश्चन नंबर टू का, थ्री का टू। ये क्वेश्चन है two P square, two P square minus Q square plus three R square, ये क्वेश्चन है, ठीक है। अब देखिए ये क्वेश्चन को बनाने के लिए जिस स्टूडेंट को फर्स्ट नंबर क्वेश्चन यानी ये समझ में आ गया होगा, ये वाला क्वेश्चन, उसको ये भी समझ में आ जाएगा। अब जिसको ये समझ में नहीं आएगा उसको पांच बार इसको समझे, जरूर समझ में आ जाएगा, पांच समझे। अब सेम प्रोसेस इस पर भी बनेगा, सेम उसी तरह। अब ध्यान से देखो इस क्वेश्चन को कैसे बनाएंगे। सबसे पहले इधर आपको मालूम को होना चाहिए कि P का वैल्यू है माइनस टू, Q का वैल्यू है माइनस वन और R का वैल्यू है थ्री। ये आपको मालूम होना चाहिए, तभी तो क्वेश्चन बनेगा। अगर आपके पास पैसे नहीं है, कुछ कर दिया जाए खरीदने के लिए, खरीद पाइएगा नहीं खरीद पाइएगा, तो इसी का यूज किया जाएगा हर स्थिति में, मतलब कंफर्म, ठीक है।
अब देखिए इस क्वेश्चन को हम बना रहे हैं तो कैसे बनेगा, समझना और दिल से और दिमाग से समझना, ठीक है। जिसका दिमाग थोड़ा कम काम करता है ना, तो प्लीज़ तुम भी ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा, क्योंकि कम दिमाग बहुत स्टूडेंट का करता है। देखो इस टू और इस थ्री को जहाँ है वहीं पर रहने देंगे, ठीक है। देखो टू को यहीं पर रहने देंगे, समझो टू को यहीं पर रहने देंगे। आप पी को हटा देंगे या पी के जगह पे माइनस टू के स्क्वायर कर देंगे, माइनस टू के स्क्वायर कर देंगे। देखो माइनस टू लिखा है, माइनस टू के स्क्वायर, फिर माइनस क्यू को हटा के माइनस वन के स्क्वायर करा देंगे। अब फिर मेरे दोस्त थ्री रहेगा और आर को हटा के थ्री के स्क्वायर चढ़ा देंगे। तो मुझे तो उम्मीद क्या भरोसा लग रहा है कि तुमको समझ में आ गया। अगर कोई तुमसे पूछे सर आपने इस क्वेश्चन में इसमें और इसमें क्या अंतर है, तो हम यही बताएंगे कि बाबू कुछ अंतर नहीं है, पी के जगह पे माइनस टू रखे हैं।